हमास नेता स्माइल हानिया की मौत के बाद पूरे पश्मी एश्या में इस वक्त युद्ध का माहौल है लेकिन जो हानिया था वो आखिर कैसे मारा क्या बड़े गुपचुप तरीके से वो रह रह रहा था कतर में रह रहा था बड़े दिनों से उसकी तलाश की जा रही थी इसराइल की तरफ से लेकिन इसके बावजुद उसका कुछ पता नहीं चल पा रहा था आखिर क्या हुआ इरान पहुचा और इरान पहुचने के बाद कुछ ही गंटों में उसकी मौत हो गाई आज इसी पर बाच्चित करेंगे मेरे साथ मेरे सहियों की मयंक है मयंक हानिया की मौत ने कड़ी सवाल खड़े कर दिया है हानिया वो शक्स था जो कि बहुत दिनों से इसराइल जिस पर नज़र रखे हुआ था खास तोर पर इसराइल में जिस तरह से आतन की हमला हुआ उसके बाद से लेकिन उसका कुछ पता अता नहीं चल पा रहा था आखिर ऐसा क्या हुआ कहां से क्लू मिला इसराइल को या कैसे उसकी मौत के लिए पूरा प्लान किया गया जरा बता है हमारे दर्शुकों को आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पिछली बार जब पिछले साल इसराइल पर हमला हुआ था उसके बाद से मुसाद और इसराइल की एजिंसियां जो है वो इसमाइल हनिया पर उन्हें खोजने की कोशिश कर रही थी और पिछले काफी समय से बताया जाता है कि वो कतर में थे आपने बताया और वहीं से ऑपरेट कर रहे थे लेकिन इस बार एक ऐसी गलती हो गई एसा माना जा रहा है कि इसमाइल हनिया ने एक ऐसी गलती कर दी जिसका नतीजा जो है उन्हें जान देकर चुकाना पड़ा असल में ये तेहरान में इरान के राश्पती के शपत ग्रेंट समारों में शामिल होने गए थे इस मुलाकात की कुछ तस्वीरे जो है वो सोशल मीडिया पर सामने आ गई और वहां के इरान के न्यूस चैनल इसको अपने चैनल पर दिखाने लगे तो उसके बाद ये हुआ कि ये पिछले 7-8 मैने में ऐसा पहली बार हुआ जब इसमाइल हनिया की लोकेशन क्या है इसनी बड़ी चूप हनिया जैसे जो कि इतने सिक्योरिटी में रहना और लोकेशन ना बताना चिप चिप के रहना उसके बाद इतना बड़ा लूप फॉल्स कहा जा सकता है इसकी बज़ा है कि इसमाइल हनिया उनके लिए एक बड़े प्रिस्टीजियस के बात की तौर पर दिखाया रहा था कि वो इरान के राश्पती की जो है शपत ग्रेंड में शामिल हो रहे है तो वो हमास के एक आतंकी संगठन का चीफ अपने आपको इस तरह से पेश कर रहा और यहिए एक कि एक गंटे के अंदर मुसाइप उसकी आपको थी की एक रखी आना के भूसाड की बडिय के चला हम जो होगा था कि एक पर दोगाहिए को सरफ Le auch मुसाद की बताच एक बड़े बना एक मुसाद की बताता है मैं जच्रैल's के राखास धुतियस सपारेन तो ब 11 खिलाडी थे जिनकी हत्या कर दी गई थी उसके बाद मुसाद ने उपरेशन चलाया जिसका नाम रखा था इन्होंने रैथफ गॉड और इन्होंने इस्राइल की खिलाडीों की हत्या जिन्होंने खी थी उनको चुन-चुन कर एक एक आतंकी को घर में घुस के मारा यह बहुत बड़ा ओपरेशन था और ऐसी एक 1976 का ओपरेशन था ओपरेशन थंदर बोल्ट यह ओपरेशन थंदर बोल्ट भी बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था इसमें एक प्लेइन को फ्रांसी सी प्लेइन था इसको हाईजैक करके इसे युगांडा ले जाया गया था और 96 इसमें जो है वो यात्री जो थे इसरेयल के काफी सारे यात्री थे मुसाद ने ऑपरेशन चलाया और उस प्लेइन के अंदर से सभी यात्रीयों को रिहा करवा लिया मुसाद अपने दुश्मनों को बिल्कुल नहीं छोड़ता है और चुन-चुन के मारता है एक बहुत इंट्रेस्टिंग बात है जो थोड़ दर पर चर्चा भी कर रहे थे कि यह हमला हुआ कैसे जहां पर जिस जगह पर हनिया रुका हुआ था वो जगह बहुती स्क्यूर्टी जोन में आती है मतलब वहां पर आसपास जो है वो फोर्स तो थी ही इसके साथ ही वहां पर राडास भी लगे हुए थे यह ऐसी जगह नहीं थी कि जहां पर कोई मिजाइल आ जाए या कोई ड्रोन अटैक हो जाए या रिस्ट्राइक हो जाए और इरान की सिक्यूरिटी सिस्टम पर भी सवा की गई तो वो कैसे अंदर आजाती है वो ट्रेस नहीं होती है अब इससे काई तो नहीं होती है अब इस बारे में कुछ कहा नहीं जा रहा है लेकिन सवाल अब इरान पर भी उठने लगे हैं कि आपके एक मोस स्क्यूरिडी जोन में हमास की चीफ की हत्त्या हो जाती है और इरान की खूफी आजनसी से इसको पता नहीं कर पाती है राडास उसको ट्रेस नहीं कर पाते हैं तो ये कई सवाल जो है ये इरान की ऊपर भी खड़े हुआ है अब इसे में उसकी मौत के बाद बहुत सारे सवाल इरान पर भी उठ रहे है इसलिए कहा जा रहे है कि हमास इर सब मिलकर कुछ बड़ा प्लान करने की तैयारी में जिस पर पूरी दुनिया की नजर है और जो पश्मी एशिया का पूरा माहोल है इस वक्त थोड़ा टेंस है लेकिन अब चुकि हम गाजा पट्टी की बात कर रहते हैं उसमें एक तथी यह भी निकल कर सामने आता है कि गाज गाजा पट्टी में हमास के लीडर्स है असल में हमास जो है यह दो तरह के लीडर्स के बीच में डिवाइड़ है एक तो वह है जो की गाजा में रहके उपरेट कर रहे हैं और दूसरे वह है जो की गाजा के बाहर विदेशों है विदेशों से रहके उपरेट करते हैं अब पीज के बहुती है लेकिन इस्माइल हनिया वोether हमेशेAL हनिया उनी इसमाइल हनिया उस्वंग कि भीएग गोटों बहुतीं हरेला, इसमाइल पया हनिया के यहाज़ किaba हमेशा को रहा गशवेशा हनिया में हमेशा तौनुको साहा हरा मैं हमेरेसा थी था। इस्राइल इरान तो कह रहा है कि हमारे मेहमान की हपत्या की गई है हमारे घर में तो अब इसको इरान कैसे रिटैलिएट करता है ये सब चीजे अगले कुछ घंटों में काफी कुछ रिजन में क्या हो रहा है। लेकर भी सवाल पूछे जा रहे थे, लेकिन मायंक आप लगता है कि जिस तरह से हानिया की मौत हुई है, मारा गया है, उसके बाद नेतन याहू तो अभी फिलहाल पिछ पर खेलते दिखाए देंगे इस्राइल के राजनिती में। उनके लिए ये एक बड़ा गेन है, गेन है और इसका इनका इसराइल में आंतरिक रूप से भी फायदा होगा और इंटरनाशनली भी से नेतन याहू जो है वो एक और मजबूत नेता के रूप में फिर से एक बार से एक बार स्टेबल हो पाएंगे। आयात भी पेट्रोल का और डिजल का वहां से किया जाता है, इसलिए बहुत जादा भारत कुछ कह नहीं रहा है। तो भारत के चुपे हम बान के चले की स्ट्रेजिकली बहुत ठीक है माया? भारत किसी भी आतंकी कारवाई का हमेशा विरोफ करता रहा है लेकिन जहां तक संबंदो का सवाल है तो हमने हमेशा देखा कि हम एक न्यूट्रल इंडिपेंडेंट पॉलिसी मान के चलते हैं खासकर मोदी सरकार के आने के बाद तो ये एक बहुत बड़ा जो है एक बहुत तो हमें एक इंडिपेंडेंट अपनी पॉलिसी लेके चल रहे हैं तो भारत सीस आप से जो है इसको रिस्पॉंड कर रहा है तो आपने देखा कि किस तरह से मौत हुई किस तरह से राचुति खलचल है पश्मी एशिया की इस राचुति खलचल पर लगतार हमारी नजर बनी रहेगी आपने रहे हमारी साथ